Hello and good morning. We welcome you all to the parental study center, जहां पे आपको मिलता है nursingexam से जुड़ी सबसे सटीक जॉब इन्फॉर्मेशन और स्टडी मटेरियल्स। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं UPPSC staff nurse 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका क्वेश्चन पेपर, और इसे हम आज पूरा सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है UPPSC staff nurse का पेपर 170 क्वेश्चंस का होता है और उसमें आप देखेंगे भाग तीन भाग होते हैं, एक भाग एक होता है, एक दूसरा भाग दो होता है और एक भाग तीन होता है। तो पहले भाग में सामान्य ज्ञान पूछा जाता है आपसे, जनरल नॉलेज, ठीक है आपकी, जिसमें आपके 30 क्वेश्चंस दिए जाते हैं। और वहीं सेकंड पार्ट में आपका हिंदी, सामान्य हिंदी होता है, जिसमें आपको 20 क्वेश्चंस दिए जाते हैं। और उसके बाद आपका मेन सब्जेक्ट होता है नर्सिंग का, और नर्सिंग से आपको जो है बाकी के 120 क्वेश्चंस होते हैं। तो नर्सिंग के 120 क्वेश्चंस और आपके जीके और हिंदी मिला के आपके 50 क्वेश्चंस, टोटल आपके 170 क्वेश्चंस UPPSC staff nurse में पूछा जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम अभी पहले नर्सिंग का क्वेश्चंस देखेंगे। और आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद इसी सीरीज़ में हम UPPSC staff nurse के लिए सामान्य हिंदी और सामान्य ज्ञान दोनों का जो है पार्ट इसी अपने चैनल पे अपलोड करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे रहोगे तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाएगा और ये सीरीज़ आपके लिए, आपके UPPSC एग्ज़ाम के लिए और नर्सिंग के अदर एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिट होने वाली है, काफ़ी मदद करेगी आपके लिए। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही स्टडी मटेरियल हम आपके लिए आगे भी ले आते रहेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं हम और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। इसमें देखते हैं, in a two to twelve month baby which respiratory rate may be indicator of pneumonia. तो यहाँ पे दिया है कि एक दो से बारह मंथ का बच्चा है तो उसमें श्वास दर कितनी होगी अगर उसको न्यूमोनिया हुआ है तो। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसका आंसर होगा answer number B, more than fifty per minute, ठीक है। कहीं कहीं पे इसका आंसर जो है आपको मोर देन सिक्सटी पर मिनट भी मिल जाएगा। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। तो यहाँ पे दिया है आपका which is the first thing to do in case of a bleeding wound of leg due to accident, ठीक है। अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया है और उसको लगातार खून बह रहा है तो आप सर्वप्रथम वहाँ पे क्या करेंगे, आपको क्या करना चाहिए सर्वप्रथम। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा apply direct pressure at bleeding point with a clean sterile dressing. यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, क्योंकि अगर किसी को चोट लगती है तो उस चोट पे जो है हम डायरेक्ट प्रेशर अप्लाई करते हैं, एक क्लीन स्टेराइल जो है ड्रेसिंग पैड ले लेते हैं, उसको जो है डायरेक्ट उसके चोट वाली जगह पे अप्लाई प्रेशर लगा देते हैं, तो वहाँ पे ब्लीडिंग जो है वो स्टॉप हो जाती है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
और उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की आपके। Which is the most common cause of ophthalmia neonatorum. Ophthalmia, ophthalmia neonatorum का सबसे मुख्य कारण कौन सा है? तो आपका इसमें आंसर हो जाएगा answer number A, Chlamydia trachomatis. ट्रैको क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस जो होता है वो ऑप्थेल्मिया नियोनेट्रम का जो है सबसे कॉमन कॉज होता है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया है match list first with list second and select correct answer from the code given below. ये क्वेश्चन आपका बी एम डब्ल्यू से उठाया गया है और यहाँ पे पूछा गया है कि कौन से में क्या मतलब डालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर जो है वो हो जाएगा आंसर नंबर डी, ठीक है। और डी मैच करते हैं तो ए में रेड बैग में क्या जाता है, ठीक है, रेड बैग में जाता है हमारा ग्लव्स, ठीक है। और वहीं पे येलो बैग में क्या डालते हैं हम, येलो बैग में आपका जो बैंडेज होता है या एनाटॉमिकल वेस्ट होता है वो येलो बैग में जाता है। वहीं ब्लू में क्या जाता है, तो ब्लू में आपका जाता है निडल, निडल हो जाएगा आपका। और आपका जो है कोई ग्लास मटेरियल हो गया वो येलो में आपका ब्लू में जाता है। और वहीं ब्लैक में क्या जाता है, ब्लैक में आपका जनरल वेस्ट जाता है, जैसे स्टेशनरी वेस्ट और जो वहाँ पे जनरल वेस्ट निकलते हैं वो ब्लैक में जाता है। तो यहाँ पे आंसर आपका जो है वो डी ऑप्शन सही होने वाला है। और उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 55 क्वेश्चन नंबर। तो यहाँ पे दिया है management has following function except. तो यहाँ पे पूछा है प्रबंधन के निम्न सभी कार्य किए जाते हैं और सिवाय, ठीक है। तो मैनेजमेंट में क्या नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं, तो इसमें हम देखते हैं यहाँ पे दिया है प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कोऑर्डिनेशन, ये तीनों चीज़ की जाती है। लेकिन डिटेक्टिंग जो होती है, डिटेक्टिंग ये मैनेजमेंट का फंक्शन नहीं है। तो यहाँ पे आपका, आपका तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी वो सही हो जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 यहाँ पे दिया है which one is the real Parkland formula to estimate the fluid requirement in first 24 hour in a serious burn patient. तो यहाँ पे आपसे पूछा है कि पार्कलैंड फार्मूला क्या होता है, जो कि आपका बर्न पेशेंट में जो है यूज़ किया जाता है फ्लूइड रिप्लेसमेंट करने के लिए। तो आपको पता है पार्कलैंड फार्मूला होता है four M L into total body surface area in percentage into आपका बॉडी वेट, ठीक है, इन केजी। तो ये आपका पार्कलैंड फार्मूला आता है। तो ऑप्शन में हम देख लेंगे ये ऑप्शन जो है किस में मैच कर रहा है। तो ए में देख लेते हो, यहाँ पे दिया है four M L into total burn surface area in percentage into body weight in kilogram. तो ये ऑप्शन आपका ए सही होने वाला है क्योंकि यहाँ पे ये ऑप्शन मैच कर रहा है आपका। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, तो यहाँ पे दिया हुआ है आपका zip file in computer content, आपका जिप फाइल जो होती है कंप्यूटर में वो क्या कंटेन करती है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका आपका जो सही हो जाएगा वो होगा डी ऑप्शन। यहाँ पे होगा huge data in compress form, ठीक है। जो आपकी जिप फाइल होती है वो क्या करती है, जो बड़े डाटा होता है ह्यूज डाटा हो तो उसको कंप्रेस फॉर्म में कर देती है, ठीक है। उसके बाद आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58। तो यहाँ पे दिया है the postpartum period extend for how many weeks after delivery. तो यहाँ पे दिया है कि प्रसवोत्तर अवधि के कितने सप्ताह तक आपका प्रसव होता है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सिक्स यहाँ पे सही हो जाएगा, सिक्स वीक, ठीक ठीक है, सिक्स वीक तक आपका पोस्टपार्टम पीरियड एक्सटेंड होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। तो फिफ्टी नाइन की बात करें, यहाँ पे दिया है which one of the following parameter is not included in Apgar score. तो यहाँ पे एपगार स्कोर के बारे में पूछा है कि एपगार स्कोर में कौन कौन सा पैरामीटर आता है एक्सेप्ट, ठीक है। तो आपको पता है कि हार्ट रेट भी एपगार में आता है, मसल टोन भी आता है, आपका बॉडी कलर भी आता है, लेकिन ब्लड प्रेशर जो है वो आपका एपगार स्कोर में नहीं आता है। तो यहाँ पे एक्सेप्ट एक्सेप्ट पूछा गया है कि कौन सा नॉट इंक्लूड है, तो आपका ब्लड प्रेशर यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे question number sixty, false perceptions without any stimulus is known as. तो यहाँ पे आपका आंसर नंबर सी आपका सही आंसर होने वाला है, हेलुसिनेशन, ठीक है। विदाउट किसी स्टिमुलस के अगर आपको फॉल्स परसेप्शंस परसीव होता है तो वो हेलुसिनेशन होता है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन। यहाँ पे दिया है in which type of abortion the cervical os remain closed and there is no passage of tissue. तो यहाँ पे पूछा गया है कि ऐसा कौन सा एबॉर्शन है जिसमें कि आपका सर्वाइकल ओएस जो है वो क्लोज रहता है और कोई भी टिश्यू जो है पास नहीं होता है। तो इसमें आपका option number D threatened abortion वो सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका थ्रेटेंड एबॉर्शन सही होने वाला है ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one is the most important drug in management of anaphylactic shock. तो यहाँ पे पूछा है कि एनाफिलेक्टिक शॉक के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग कौन सी होती है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी एड्रीनलिन यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि एनाफिलेक्टिक शॉक में हम मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो है एड्रीनलिन यूज करते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री में दिया है bleeding disorder characterised by deficiency of factor eight and nine standard, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर बी हीमोफीलिया वो सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी फोर, इसमें दिया है what is the total iron requirement during an average pregnancy. एक सामान्य गर्भावस्था में कुल कितने आयरन की आवश्यकता होती है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी एक हज़ार एम जी वो सही हो जाएगा, क्योंकि एक एवरेज प्रेगनेंसी में हमें एक हज़ार एम जी आयरन की आवश्यकता पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होने वाला है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 65। तो क्वेश्चन नंबर 65 में दिया है which statement is wrong regarding diphtheria. Diphtheria के बारे में रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा गया है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी ओ सही होने वाला है। Diphtheria mainly affect lower respiratory tract, respiratory tract, तो ये आपका सही नहीं होता है। तो यहाँ पे पूछा गया कि रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी ओ सही हो जाएगा। और उसके बाद पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 66। तो इसमें हम देखते हैं normally which drug is use to dilate pupil of eye. तो नॉर्मली हम ये देखते हैं कि जब हमें किसी के आई को जो है उसके प्यूपिल को डायलेट करना होता है तो कौन सी मेडिसिन यूज करते हैं, तो उसमें आपका ऑप्शन नंबर बी जो है दिया है ट्रोपिकामाइड। ट्रोपिकामाइड यूज करते हैं हम किसी के आइज के प्यूपिल को डायलेट करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी ट्रोपिकामाइड जो है इसमें सही होने वाला है आपका। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one is the main action of prostaglandin. Prostaglandin का मेन एक्शन पूछा गया है, तो यहाँ पे आपका आंसर ए सही होने वाला है, एक्सेलरेशन ऑफ यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, ये प्रोस्टाग्लैंडिन का मेन एक्शन होता है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which statement is not true in measures to overcome bad body odour. ठीक है, यहाँ पे पूछा है शरीर के दुर्गंध को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो यहाँ पे आपका option number D to avoid bath during menstruation, ये आपका सेंटेंस सही नहीं है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी वो सही हो जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, तो यहाँ पे पूछा गया है आपसे fear of close space is known as. ठीक है, जो बंद जगह होती है वहाँ पे जिसको डर लगता है उसको क्या बोलते हैं, उसके लिए क्या टर्म यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, क्लस्ट्रोफोबिया। ठीक है, अगर क्लोज स्पेस से किसी को डर लगता है तो उसको हम क्लस्ट्रोफोबिया बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका सही होने वाला है। अगर और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, deleted email are stored in. ठीक है, जब हम कोई ईमेल को डिलीट कर देते हैं तो वो कहाँ पे स्टोर होता है, तो आप देखते हैं वो ट्रेस में जाके स्टोर होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी और सही होने वाला है, ट्रेस। ठीक है, और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। यहाँ पे दिया है give the correct order of 5 stage of dying person. ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका 5 स्टेज होता है डाइंग पर्सन का उसके बारे में पूछा है, उसका जो है स्टेज पूछा है कि वो कौन सा करेक्ट ऑर्डर में उसका होता है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन नंबर डी पे आएंगे, तो यहाँ पे ये ऑर्डर होता है उसका, पहले डेनियल होता है, फिर एंगर होता है, फिर बार्गेनिंग होती है, फिर डिप्रेशन होता है, फिर एक्सेप्टेंस होता है, लास्ट में वो एक्सेप्ट कर लेता है। ठीक है, तो ये ऑर्डर होता है आपका 5 स्टेज ऑफ डाइंग का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये यहाँ पे आप, तो यहाँ पे आपको दिया है Which hormone control the sexual behaviour? Sexual behaviour को कौन सा हार्मोन कंट्रोल करता है? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, एंड्रोजन एंड एस्ट्रोजन। ठीक है, ये दो हार्मोन हैं जो कि आपके सेक्सुअल बिहेवियर को कंट्रोल करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया है match list first with list second and give the correct answer from the given code. यहाँ पे दो लिस्ट दी गई है और दोनों को मैच करवा के आपको आंसर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर होने वाला है वो आपका 73 में जो है आंसर नंबर बी होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या दिया है ये देख लेते हैं हम। यहाँ पे दिया है cognitive learning, affective learning and psychomotor learning, और इसको मैच करना है लिस्ट सेकंड से जिसमें दिया है स्किल, नॉलेज एंड एटीट्यूड। तो यहाँ पे हम देखते हैं आपका कॉग्निटिव लर्निंग किस में आता है, तो कॉग्निटिव लर्निंग आपका नॉलेज में आता है, और आपका अफेक्टिव लर्निंग, आपका अफेक्टिव लर्निंग आता है वो एटीट्यूड में। ठीक है, और वहीं पे अगर साइकोमोटर लर्निंग की बात करें तो वो आपका स्किल में होता है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे आंसर नंबर बी सही होने वाला है। ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 74। तो यहाँ पे दिया है which drug may produce red coloured urine after its consumptions. ऐसी कौन सी ड्रग है जिसको हम कंज्यूम करते हैं तो रेड कलर की यूरिन होती है। तो यहाँ पे आपका आंसर जो है रिफाम्पिसिन होने वाला है। ये टीबी की दवाई है और इसमें इसको लेने के बाद पेशेंट को जो है रेड कलर यूरिन एक कॉमन सिम्टम्स होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर बी सही होगा, रिफाम्पिसिन। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। तो यहाँ पे आपको दिया है large scale water purification of water comprises all step except. ठीक है, तो आपका 75 में आंसर होगा स्क्रीनिंग। ठीक है, बड़े पैमाने पर जल को स्वच्छ बनाने की विधि में कौन सा चरण नहीं होता है, तो स्क्रीनिंग आपका इस चरण में नहीं आता है। तो ऑप्शन आपका आंसर नंबर सी वो सही होने वाला है। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो इसमें दिया है in which of the following condition cord remains attached to the margin of placenta. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ये सही होने वाला है कि battledore placenta. Battledore placenta में क्या होता है, आपका जो कॉर्ड होता है वो जो है मार्जिन ऑफ प्लेसेंटा से जो है रिमेन रहता है, मतलब उससे जुड़ा हुआ रहता है, उससे अलग नहीं होता है। ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं आपका। तो ये क्वेश्चन आपका सीएफसी से पूछा गया है, क्लोरोफ्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन से। तो यहाँ पे दिया है chlorofluorocarbon is widely used for, ठीक है, कूलेंट। यहाँ पे आंसर आपका होगा सी, कूलेंट। क्लोरोफ्लोरोकार्बन को हम पहले से ही जानते हैं, पहले भी पढ़ चुके हैं कि इसका यूज कूलेंट के लिए यूज़ करते हैं हम, इसको एसी में या ऐसी जगह पे कूलेंट के लिए सीएफसी का यूज़ किया जाता है। तो इसका आंसर आंसर नंबर सी होगा आपका। और वहीं पर देखते हैं 78 क्वेश्चन नंबर।
तो यहाँ पे देखते हैं हम आपका which of the following personal protective equipment will mainly help in prevention of droplet infection. तो आपको पता है कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जो है वो रेस्पिरेटरी के थ्रू जो है अंदर आपके जाता है। तो इस, इससे बचने के लिए हमें कौन सा पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यूज़ करना चाहिए? तो मास्क यूज़ करते हैं हम, ठीक है। आंसर नंबर बी यहाँ पे सही होगा, क्योंकि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होता है जब हम किसी के साथ जो है बैठे रहते हैं और उससे बात करते हैं या वो छींकता है, खांसता है, तो उससे जो है उसकी बॉडी से ड्रॉपलेट जो है निकलता है, उसके साथ आपका इन्फेक्टिव जो है वायरस या बैक्टीरिया भी उसके साथ निकलता है और उसके सामने आप बैठे रहते हो तो अपनी सांस के द्वारा, रेस्पिरेटरी के द्वारा आप उसको है अपने अंदर ले लेते हो। तो इस तरह से आप एक ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जो है होता है। तो अगर आप मास्क का यूज़ करेंगे तो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से आप बच सकते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर, आंसर नंबर बी होने वाला है, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 79 क्वेश्चन। तो यहाँ पे दिया है which mosquito breeds is artificial collection of fresh water, ठीक है। कौन सा मच्छर ताज़ा पानी में कृत्रिम संग्रह के प्रजनन करता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा है कि फ्रेश वाटर में कौन सा मॉस्किटो जो है आपका ब्रीड करता है। तो यहाँ पे आपका आंसर होने वाला है आंसर नंबर सी, एडीज, ठीक है। एडीज मच्छर जो है वो फ्रेश वाटर में पाया जाता है और फ्रेश वाटर में ही अपनी ब्रीड्स करता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 80 देखते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे दिया है study of physical, social, cultural and history of man is known as, ठीक है। यहाँ पे दिया है मनुष्य के भौतिक, सामाजिक व सांस्कृतिक इतिहास के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको हम एंथ्रोपोलॉजी में पढ़ते हैं, ठीक है। आपके मैन के बारे में, मैन के जो है सोशल, सोशल और कल्चरल हिस्ट्री और फिजिकल हिस्ट्री, इसको हम एंथ्रोपोलॉजी में पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर नंबर बी सही होगा, एंथ्रोपोलॉजी। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 81। तो 81 में दिया हुआ है आपका hepatitis B vaccination schedule in adult क्या होता है आपका? तो आपको पता है हेपेटाइटिस वैक्सीनेशन जो है आपका पहला जो डोज जो है वो 0 मंथ पे लगता है जब बेबी पैदा होता है, और उसके बाद उसके एक महीने के बाद आपका दूसरा डोज लगता है और उसके बाद 6 मंथ पे आपका तीसरा डोज लगता है। तो यहाँ पे आपका आंसर वो होगा आंसर नंबर डी 016। ये हेपेटाइटिस का शेड्यूल होता है हेपेटाइटिस बी वैक्सीनेशन का। और उसके बाद हम देखते हैं question number 82, all of the following statement regarding nail cutting is true except, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है आपको नाखून काटने के संबंध में नीचे दिए गए सभी कथन सत्य हैं सिवाय, एक्सेप्ट पूछा है। तो यहाँ पे आपका आंसर नंबर होने वाला है वो ए होने वाला है, ठीक है। Finger nails should be cut in one direction, ये आपका नहीं सही है और सब ऑप्शन आपके सही हैं। तो ये यहाँ पे आंसर नंबर ए आपका सही होने वाला है, ठीक है। और उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83।
तो यहाँ पे दिया है phrase hundred day cough is used for which disease. Hundred day cough हम किस डिजीज़ को कहते हैं, किस डिजीज़ का दूसरा नाम हंड्रेड डे कफ है। तो आपको पता है कि पर्ट्यूसिस, पर्ट्यूसिस जो होता है उसको हम हंड्रेड डे कफ भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर नंबर डी ओ सही होगा, पर्ट्यूसिस। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how many days in the average life span of red blood cell, ठीक है। तो यहाँ पे रेड ब्लड सेल्स आरबीसी जो होता है उसका एवरेज लाइफ स्पैन पूछा गया है। तो उसका एवरेज लाइफ स्पैन आप सबको पता है कि आरबीसी का एवरेज लाइफ स्पैन 120 डे होता है। तो ऑप्शन में आपके ऑप्शन सी में ये दिया हुआ है 120 डेज, तो ऑप्शन सी इसका सही होने वाला है 120 डेज, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 85। तो 85 में दिया है in a computer the convenient place to store contact information for quick retrieval is, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है आपका एक कंप्यूटर में त्वरित पुनर्प्राप्ति के लिए संपर्क सूचना को संग्रहित करने के लिए सुविधाजनक स्थान कौन सा होता है। तो यहाँ पे आपका आंसर होने वाला है एड्रेस बुक, ठीक है। आपका जो एड्रेस बुक होता है वो यहाँ पे आपका सही ऑप्शन होने वाला है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 86 देखते हैं। Any relatively permanent changes in behaviour brought about by experience or practice is called, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है अनुभव या अभ्यास के कारण व्यवहार में कोई भी अपेक्षाकृत अस्थायी परिवर्तन क्या कहलाता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होने वाला है, लर्निंग, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 87, which one is the most heat sensitive vaccine out of the vaccine given below. यहाँ पे वैक्सीन दी गई है, इसमें से सबसे हीट सेंसिटिव वैक्सीन के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे आपका जो सबसे हीट सेंसिटिव वैक्सीन होती है वो पोलियो वैक्सीन होती है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी पोलियो वो सही हो जाएगा यहाँ पे। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 88। तो क्वेश्चन नंबर 88 में दिया है which one of the following is not associated with juvenile delinquents, ठीक है। यहाँ पे दिया है निम्नलिखित में से कौन सा जगह बाल अपराधियों से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, शेल्टर होम। शेल्टर होम जो है वो जेन वो आपका जुवेनाइल डेलिक्वेंसी से रिलेटेड नहीं है, एसोसिएटेड नहीं होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 89, diuretic should be given usually at which time. Diuretic जो है हम यूजुअली कौन से टाइम में देते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए मॉर्निंग वो सही हो जाता है, क्योंकि अगर हम रात में डायूरेटिक्स देते हैं तो उसको बार बार रात में जो है टॉयलेट के लिए उठना पड़ता है, इसलिए हम रात में जो है अवॉइड करते हैं उसको, मॉर्निंग में डायूरेटिक्स यूजुअली दिया जाता है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 90 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 में है consider assertion A and reason and select the right answer and choose given below, ठीक है। तो यहाँ पे आपका असर्शन दिया है use of ultraviolet ray as water purifier is discouraged, ठीक है। उसमें आपका रीजन दिया हुआ है It does not have residual effect. ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो है ए सही हो जाएगा, A is false but R is true. ठीक है, उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर 91 में दिया है rice water stool is finding of which disease. तो राइस वाटर स्टूल कौन से डिजीज में पाया जाता है? तो, तो कॉलरा में हम देखते हैं कि राइस वाटर स्टूल पाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर बी कॉलरा वो सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि कॉलरा में राइस वाटर स्टूल होता है, पाया जाता है। और उसके बाद हम देखते हैं question number 92, which made which method of staining is used to demonstrate acid fast bacilli. ठीक है, एसिड फास्ट बैसिलाई को देखने के लिए किस अभिरंजक विधि का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आपका option number C Ziehl Neelsen staining आपका सही ऑप्शन होने वाला है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। और उसके बाद देखते हैं next question 93, a condition in which foreskin of penis is so much narrow that it can not be retracted over the glans of penis. ठीक है, तो यहाँ पे आपका इस क्वेश्चन में आंसर आपका होने वाला है question option number B phimosis. Phimosis जो है उसमें ये कंडीशंस आपको देखने को मिलती है। ठीक है, और उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर 94 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 94 में पूछा गया है what is the immediate management of dog bite. ठीक है, आपको कोई कुत्ता काट लेता है तो उसका सर्वप्रथम इलाज क्या है। ठीक है, तो उसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं कि उसको सोप एंड वाटर से धोते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। ये यहाँ पे दिया है washing the wound with soap and water. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी सही ऑप्शन हो जाएगा। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया है the recommended maximum noise level in India. ठीक है, तो इंडिया में जो है maximum recommended voice voice level कितना दिया गया है जो कि हम सुन सकते हैं, तो वो 85 डेसिबल दिया गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर 85 डेसिबल बी वो सही होगा। ठीक है, और वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 96। तो 96 में दिया है low birth weight baby is defined as a birth weight of. ठीक है, तो एल बी डब्ल्यू जो बेबी होते हैं वो कितना उनका वेट रहे तो उनको एल बी डब्ल्यू बोला जाता है। तो हम देखते हैं कि जो 2.5 केजी से बिलो के बच्चे होते हैं उनको हम एल बी डब्ल्यू बोलते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन में देखते हैं कहाँ पे दिया है, तो आप देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में दिया है लेस देन 250 हंड्रेड ग्राम्स। ठीक है, तो 2.5 केजी से लेस जो बेबी होते हैं, वेट होता है जिसका, उनको हम एल बी डब्ल्यू बोलते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। और वहीं पे 97 की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, तो यहाँ पे दिया है in health monitoring system E H R stand for, ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड, ठीक है। Option number B E H R के लिए जो है ई एच आर यूज करते हैं इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसमें। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 98, which is the drug of choice in management of eclampsia, ठीक है। एक्लेम्सिया को मैनेज करने के लिए ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी होती है? तो यहाँ पे हम देखते हैं option number C magnesium sulphate जो है वो आपकी एक्लेम्सिया को मैनेज करने के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होती है। तो एक्लेम्सिया में ड्रग ऑफ चॉइस वो मैग्नीशियम सल्फेट, आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 99, तो यहाँ पे दिया है which disease is related to personal hygiene, ठीक है, इनमें से कौन सा रोग व्यक्तिगत स्वच्छता से संबंधित है? तो यहाँ पे आपका option number D hookworm disease ये सही हो जाएगा, ये आपका पर्सनल हाइजीन से रिलेटेड डिजीज है, ठीक है। और उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 100, क्वेश्चन नंबर 100 में आपका दिया है which one of the following is not a principal organ of World Health Organization, W H O का आपका प्रिंसिपल ऑर्गन कौन सा नहीं है यहाँ पे? तो यहाँ पे आपका option number C governing body, ठीक है, आपका ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा गवर्निंग बॉडी, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 101 देखते हैं। तो यहाँ पे दिया है in which of the following organ of abdomen Peyer's patches are found, ठीक है। यहाँ पे पूछा है कि एब्डोमेन के कौन से ऑर्गन में पेयर्स पैचेज पाया जाता है। तो आपको पता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन में जो है वो पेयर्स पैचेज पाए जाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका नंबर सी दिया है, नंबर सी पे दिया है स्मॉल इंटेस्टाइन, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। और उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 102, 102 में देखते हैं तो यहाँ पे दिया है the most predominant causative agent of gas gangrene is, ठीक है। तो गैस गैंग्रीन का मोस्ट प्रीडोमिनेंट कॉजेटिव एजेंट कौन सा होता है? तो यहाँ पे आपका क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस जो है ये गैस गैंग्रीन कॉज करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका दिया है क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस, ये आपका सही ऑप्शन होने वाला है यहाँ पे। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 103। तो यहाँ पे दिया है which solution should be used to mop up the spilled blood on the floor of operation theatre. तो यहाँ पे दिया है कि ऑपरेशन थिएटर में अगर कोई भी ब्लड गिर जाता है, स्पिल्ड हो जाता है, तो उसको किस सॉल्यूशन से जो है साफ किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें हम यूज़ करते हैं सोडियम हाइपोक्लोराइट, ठीक है। अभी कोविड के टाइम में भी आप लोग पढ़े होंगे कि कोविड के टाइम में जो मॉपअप करते थे वो सोडियम हाइपोक्लोराइट से करते थे, और ऑपरेशन थिएटर में भी अगर कोई ब्लड स्पिल्ड हो जाता है तो हम वहाँ पे भी आपका सोडियम हाइपोक्लोराइट ही यूज़ करते हैं। तो option number B sodium hypochlorite यहाँ पे सही हो जाएगा आपका।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 104, which of the following is not a water borne disease. ठीक है, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों में से कौन सी वाटर बॉर्न डिजीज नहीं है आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे टाइफाइड वाटर बॉर्न डिजीज होती है, कॉलरा भी वाटर बॉर्न होती है, हेपेटाइटिस ए भी वाटर बॉर्न होती है, लेकिन मिजल्स जो है वो वाटर बॉर्न नहीं होती है। तो यहाँ पे पूछा है कि कौन सी नहीं होती है, तो आपका मिजल्स जो है ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, और उसके बाद 105 क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे पूछा गया है which one is preferred position of breast feeding a baby with cleft palate. ठीक है, एक क्लेफ्ट पैलेट का बेबी है तो उसको जो है हम ब्रेस्ट फीडिंग करवाएंगे तो किस पोजीशन में प्रेफर करेंगे बेबी को। ठीक है, तो यहाँ पे आपका option number A upright position वो सही हो जाएगा। ठीक है, और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 106। ठीक है, यहाँ पे पूछा है ओलिगोरिया मीन्स। ठीक है, ओलिगोरिया मीन्स पूछा गया है, तो यहाँ पे आपका, तो यहाँ पे ओलिगोरिया मीन्स होता है कि आपका यूरिन जो है वो जितना रिकमेंडेड होता है उससे कम बन रहा है। ठीक है, उससे कम आउटपुट हो रहा है यूरिन का। तो यहाँ पे आप ऑप्शन नंबर डी में देखेंगे यूरिन आउटपुट लेस देन 400 सौ M L in 24 hour, ये आपका ऑप्शन नंबर डी ये सही हो जाएगा। ठीक है, अगर यूरिन आउटपुट आपका 24 घंटे में 400 एम एल से कम है तो उसको हम ओलिगूरिया बोलते हैं। और वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 107। ठीक है, तो 107 में दिया हुआ है आपका what is the usual time of eruption of first two lower central incisors. ठीक है, तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि आपके जो फर्स्ट लोअर इंसीजर होते हैं वो कौन से मंथ में निकलते हैं बच्चों में। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो है सिक्स टू एट मंथ वो सही हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट लोअर इंसीजर आपका सिक्स टू एट मंथ में निकलते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 108, a defence mechanism pushing, threatening और conflicting event or situations out of conscious memory is termed as. ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो है डी रिप्रेशन ये सही हो जाएगा यहाँ पे। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 109। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 109 में पूछा है hepatitis B vaccination is given by which route. ठीक है, तो आपका जो हेपेटाइटिस बी वैक्सीनेशन होता है वो हम कौन से रूट से देते हैं, तो आपका इंट्रामस्कुलर रूट से हम हेपेटाइटिस बी वैक्सीनेशन देते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर डी वो सही हो जाएगा यहाँ पे। और उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन जीरो वन वन जीरो, एक सौ दस। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है what do you mean by key logger in computer. ठीक है, यहाँ पे पूछा है कि आप कंप्यूटर में की लॉगर से क्या समझते हैं, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, a software for logging in computer through keyboard. ठीक है, जो लॉगर होता है, की लॉगर होता है, वो एक सॉफ्टवेयर होता है for logging in computer through keyboards. ठीक है, तो ये आपका आंसर यहाँ पे ए सही हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज के पार्ट में इतना ही क्वेश्चन करेंगे हम, और इसके आगे का क्वेश्चन हम इसके दूसरे पार्ट में आपके लिए अपलोड कर देंगे। ठीक है, तो आप वो पार्ट भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको।
डायरेक्ट क्वेश्चन मिलने का चांस है UPPSC के एग्ज़ाम में, और साथ साथ आपका जो सीएचओ का एग्ज़ाम होता है, आपका जो पीजीआई का एग्ज़ाम होता है, वहाँ भी यहाँ से क्वेश्चंस मिलने के अच्छे चांस है। ठीक है, तो आप इसे पूरा ज़रूर से देखिएगा, इसका सेकंड पार्ट भी देखिएगा। ठीक है दोस्तों,
कि previous year question से हमेशा चांस होता है कि आगे के एग्जाम में उसी बेस पे क्वेश्चंस बनेगा, या तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है या तो उसी बेस पे क्वेश्चन बन सकता है। तो दोस्तों आप previous year के क्वेश्चंस ज़रूर देखिएगा, और उसके पहले अगर आप हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसे ही अभी इसका सेकंड पार्ट बनाएंगे और इसका जनरल हिंदी और जनरल नॉलेज का भी एक पार्ट बनाएंगे। तो अगर आप UPPSC, CHO और PGI इन सब की तैयारी कर रहे हो या किसी भी nursing exam की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। ये चैनल आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है।